चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपनी अगली वीडियो को, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है साइटोफाइज is found in, मतलब जो हमारा साइटोफाइज है वो किस में हमें देखने को मिलता है। तो मैं बता दूं साइटोपाइज जो हमारा होता है तो ह्यूमंस में जैसा हमारा एनस होता है ना, मतलब एनल बोर, जहाँ से हम हमारा डाइजेस्ट मतलब पचा हुआ खाना निकलता है, वैसे ही इनकी बॉडी में जो पोर होता है पैरामीशियम में, उसको हम क्या बोलते हैं, साइटोपाइज, जिसको हम एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, egestion pore, E G E T I O N, egestion, P O R E pore, egestion pore. Ingestion का मतलब होता है खाने का अंदर लेना और इजेशन को मतलब होता है अपनी बॉडी से पचे हुए खाने को बाहर निकालना, ठीक है। तो जो बाहर निकालने वाला छिद्र होता है या बाहर निकालने वाला जो पोर होता है उसे हम क्या बोलते हैं, साइटोपाइज। तो ये हमको मिलता है पैरामीशियम की बॉडी में, ठीक है। तो हम चलते हैं आप अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो लिटोरल फॉर्म ऑफ एनिमल्स जो है वो कहाँ पे मिलते हैं या फिर बेलांचली जंतु पाए जाते हैं। तो जैसा कि हमको पता है लिटोरल फॉर्म ऑफ एनिमल्स होते हैं जो हमको समुद्री जल के किनारों में मिलते हैं, ठीक है। तो हमारा option number B in sea water near the shore, जो हमको समुद्री जल के किनारों में मिलते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, लिटोरल फॉर्म ऑफ एनिमल्स। इसमें ही हम इसमें देख सकते हैं, या तो हमें दूसरा ऑप्शन देगा, बोलेगा शैलो वाटर, शैलो वाटर में के आसपास जो मिले, ठीक है, shallow water near the shore, sea water की जगह दिए भी दे सकता है shallow water near the shore, तब भी हमारा आंसर क्या रहेगा, लिटोरल ही रहेगा। बाकी हम देखते हैं एक हमारा और होता है जिसे हम बोलते हैं abyssal, A B Y double S A L, abyssal. Abyssal वो होते हैं जो हमें कहाँ मिलते हैं, डीप सी में, मतलब गहरे पानी में मिलते हैं, और जहाँ क्या होता है, बहुत अंधेरा रहता है, डार्कनेस, ठीक है। वहाँ जो हमको एनिमल्स मिलते हैं उनको क्या बोलते हैं, अबाइसल फॉर्म, ठीक है, या अबाइसल जोन में जो पाने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं वो हमको कहाँ पर मिलते हैं, जहाँ पर बहुत ज़्यादा समुद्र होगा, या मतलब मैं कहूँ कोई ऐसी झील है या तालाब है जो कि क्या है, बहुत गहरी है, जिसमें क्या है, डार्कनेस है, मतलब क्या है, अंधेरा भी है वहाँ पर, ठीक है। और एक वर्ड इसके लिए और यूज़ होता है, वो क्या होता है, under water, under water floor, F L double O R, under water floor, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। इसी में एक क्वेश्चन और है, बॉटम ऑफ द सी, समुद्र की तली पर जो पाए जाने वाले एनिमल्स होते हैं उनको हम बोलते हैं benthic, B E N T H I C, benthic. ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन है, मतलब ये बेंथिक का जो है ना पूछ ही लेते हैं। तो बेंथिक वो होते हैं जो हमको समुद्र के तल पर मिलते हैं, बॉटम ऑफ द सी। तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है ब्लैडर वॉर्म किसका लार्वा है। तो जैसा कि हमको पता है जो हमारा ब्लैडर वॉर्म होता है ये हमारा किसका लार्वा होता है, ये हमारा टीनिया सोलियम जो है इसका लार्वा होता है, ठीक है। टीनिया सोलियम कह सकते हैं या फिर इसकी कोई दूसरी स्पीसीज भी हो सकती है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी टीनिया जो है ये ब्लैडर वर्म का लार्वा होता है। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है which of the following secretion associated with digestion does not have enzyme. Bile का, गैस्ट्रिक जूस का, सलाइवा का, पेनक्रियाटिक जूस का। कहने का मतलब है ये चारों हमारे हेल्प करते हैं हमारी डाइजेशन में, लेकिन वो बताओ जिसमें कोई भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं होता है। तो जैसा कि हम जानते हैं पेनक्रियास के जूस में एंजाइम प्रेजेंट होते हैं, सलाइवा में भी एंजाइम प्रेजेंट होता है, टाइलेज या अमाइलेज, गैस्ट्रिक जूस में भी एंजाइम प्रेजेंट होता है, एच सी एल प्रेजेंट होता है या फिर कुछ और एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो गैस्ट्रिक की अलग अलग सेल से निकलते हैं। लेकिन जो हमारा बाइल जूस होता है इसमें हमारा कोई भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है, लेकिन ये हेल्प करता है डाइजेशन में, ठीक है। क्या क्वेश्चन में भी यही पूछा है, डाइजेशन में हेल्प करे या डाइजेशन से जुड़ा हुआ हो लेकिन कोई भी एंजाइम उससे ना निकलता हो, तो वो होगा हमारा बाइल, ठीक है। या मैं ये कह सकता हूँ बाइल से जो बाइल जूस निकलता है उसमें कोई भी एंजाइम नहीं होता है, लेकिन वो फिर भी डाइजेशन में क्या करता है, हेल्प करता है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है जो हमारा येलो फीवर है इसको कौन फैलाता है, ठीक है, या मतलब स्थानांतरण करता है। Yellow fever is transmitted by, तो जैसा कि हम जानते हैं येलो फीवर को ट्रांसमिटेड करती है फीमेल एडिस इजिप्टिस, ठीक है, मतलब मादा एडिस द्वारा। ये क्या होता है, एक मॉस्किटो होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है जो वैक्यूल की बाहर की कवरिंग होती है या वैक्यूल की मेम्ब्रेन होती है उसको हम क्या बोलते हैं, तो वैक्यूल की मेम्ब्रेन को हम क्या बोलते हैं, टोनोप्लास्ट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है एजिस ऑफ फिश, मतलब मछलियों का युग, तो वो कहा जाता है डेवोनियन पीरियड को, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है क्वाटरनर मलेरिया किसकी वजह से होता है, चतुर्थ मलेरिया का कारण है। तो चतुर्थ मलेरिया हमारा हमको किसकी वजह से देखा जाता है, प्लाज्मोडियम मलेरिया की वजह से, ठीक है। चतुर्थ मलेरिया होता है प्लाज्मोडियम मलेरिया की वजह से। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारा स्पीसीज शब्द है इसका सर्वप्रथम इस्तेमाल या इसका चयन जो है किसने किया था। The word species was coined by, species शब्द का चयन किसने किया था, तो किया था जॉन रे ने। John Ray is the person who uses और I can say who who coined the term species, ठीक है। John Ray was the person who coined the term species. चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है एक एम्ब्रियो है, चिक का एम्ब्रियो है, चिक का एम्ब्रियो है जिसमें क्या है, चार पेयर ऑफ सोमाइट, वो हमें कितने घंटे की आयु में देखने को मिलता है, बीस घंटे में, चौबीस घंटे में, बाईस घंटे में या अठारह घंटे में। तो जैसा कि हमको पता है जो जब चिक का एम्ब्रियो, चिक का एम्ब्रियो जो होता है हमारा चौबीस घंटे का होता है, तब हमें उसमें चार पेयर ऑफ सोमाइट देखने को मिलते हैं, मतलब चार जोड़े सोमाइट देखने को मिलते हैं चौबीस घंटे की अवस्था में, किसमें, चिक के भ्रूण में, एम्ब्रियो में। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है in the mammals cleavage result in the formation of solid mass of cell, मतलब स्तनधारियों में कोशिकाओं के ठोस द्रव्यमान के निर्माण में जो विदलन होता है उसे क्या कहते हैं, तो जो हमारा सॉलिड मास सेल जो होता है जो क्लीवेज के बाद बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, मोरुला बोलते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो एफ वन पार्टिकल होते हैं ये किस में देखने को मिलते हैं, तो जैसा कि हमको पता है जो हमारे एफ वन पार्टिकल होते हैं ये हमको कहाँ देखने को मिलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। ठीक है, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारा पॉलीटीन क्रोमोसोम है, ये जो नाम है पॉलीटीन क्रोमोसोम ये किसने सुझाया था, मतलब the name polytene chromosome was suggested by, जो पॉलीटीन क्रोमोसोम का नाम है ये इसका नाम किसने सुझाव दिया था, मतलब ऐसा कौन आदमी था जिसने बोला था कि इस क्रोमोसोम का नाम हम क्या रखेंगे, पॉलीटीन क्रोमोसोम, या इस क्रोमोसोम का नाम हम पॉलीटीन क्रोमोसोम भी रख सकते हैं। तो वो थे हमारे कोलर। बालबियानी ने क्या किया था, पॉलीटीन क्रोमोसोम को खोजा था सबसे पहले इंसेक्ट में, किसमें, कीटों में खोजा इन्होंने था, लेकिन जो नेम सजेस्ट किया था वो किसने किया था, कोलार ने। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा सेंट्रियोल is found in, जो हमारे सेंट्रियोल हैं या तारक केंद्रक कहाँ पाया जाता है, एनिमल सेल में, रेड एल्गी में, प्रोकैरियोट्स में या फ्लावरिंग एनिमल्स। तो हम जैसा कि जानते हैं जो हमारे सेंट्रियोल्स होते हैं वो किस में मिलते हैं, एनिमल सेल्स में, ठीक है, जो कि सेल डिवीजन में भी हेल्प करते हैं। तो ये थे हमारे इस वीडियो के प्रश्न। बाकी हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।